Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, जब भी कोई YouTube पर आता है और अपना चैनल क्रिएट करता है तो उसके माइंड में यही चीज़ रहती है कि कैसे मेरे 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का watchtime जो है वो पूरा होगा और कब मैं YouTube से पैसे कमा पाऊँगा। 1000 सब्सक्राइबर तो वो जैसे तैसे कंप्लीट कर देता है, लेकिन 4000 घंटे का जो watchtime है वो उसे बहुत ज़्यादा लगता है और उसके लिए वो अपने YouTube चैनल पर हर तरह की वीडियो डालने लग जाता है और हर तरह की वीडियो डालने के बाद वो कन्फ्यूज़ हो जाता है कि क्या मेरी इस वीडियो का watchtime जो है, जो भी watchtime मेरी इस वीडियो पे व्यूज़ करने पे मिलेगा, क्या वो मेरा monetization के लिए count होगा या नहीं। तो इस तरह की कन्फ्यूज़न उसके मन में हमेशा बनी रहती है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सात ऐसे तरीके की videos के बारे में बताने वाला हूं जो अगर आप अपने YouTube चैनल पर बनाकर डालते हैं तो उनका जो watchtime है वो आपके monetization के लिए count नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, वो आपका monetization में उनका जो भी watchtime मिलेगा वो count नहीं होगा। तो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, आपको ध्यान से देखनी है, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा और आपकी कन्फ्यूज़न दूर हो पाएगी। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं सबसे पहले तरीके के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये जो पहला तरीका है वो है स्टोरी वीडियो का। आप YouTube पर की स्टोरी में कोई भी वीडियो बनाकर डाल देते हैं। मान लीजिए आपने कोई वीडियो बनाकर डाल दी कि मेरी आने वाली वीडियो ये है, मेरी आने वाली वीडियो इस दिन आएगी, इस तरीके की कोई भी वीडियो आपने वहाँ पे डाल दी, या किसी भी तरह की कोई वीडियो बना के आप स्टोरी पे डालते हैं, YouTube की स्टोरी जो होती है उस पर डालते हैं और वहाँ से आपको जो भी watchtime मिलता है वो जो watchtime है वो आपका monetization के लिए count नहीं होगा। ठीक है, ये पहला तरीका था। अब बात करते हैं दूसरे तरीके के बारे में। मान लीजिए आपका शॉर्ट्स का चैनल है, आप शॉर्ट्स वीडियो बनाते हैं और आपकी कोई शॉर्ट वीडियो जो है वो शॉर्ट सेल्फ में देखी जा रही है, जहाँ पे सारी शॉर्ट्स होती हैं, जो शॉर्ट्स की अलग कैटेगरी बनी हुई है वहाँ पे वो वीडियो सेल्फ स्वाइप करके देखी जा रही है सेल्फ में, शॉर्ट्स की सेल्फ के अंदर, और उससे आपकी उस वीडियो पे 10 से 15 मिलियंस भी व्यूज़ क्यों ना आ जाएं, तब भी उसका जो भी watchtime आएगा वो आपका monetization के लिए count नहीं होगा, बिल्कुल भी count नहीं होगा। ये आपको ध्यान रखना है। ये दूसरा तरीके की वीडियो थी। अब बात करते हैं थर्ड तरीके के बारे में। तो तीसरा तरीका क्या है कि जब भी आप YouTube पर लाइव स्ट्रीम करते हैं, मान लीजिए आपने एक घंटे की लाइव स्ट्रीम की या दो घंटे की की या 20 मिनट की की, 30 मिनट की की, लाइव स्ट्रीम करने के बाद अगर आप अपनी वीडियो को अनलिस्टेड कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं, प्राइवेट कर देते हैं, मतलब आप अपनी वीडियो को पब्लिक नहीं करते, तो उससे आपको जो भी watchtime आया होगा, जो भी उस टाइम लोगों ने व्यूज़ किया होगा, जो भी watchtime होगा वो monetization के लिए count नहीं होगा। ये था थर्ड तरीका।
अब बात करते हैं चौथे तरीके के बारे में। मान लीजिए आप गूगल एड्स का यूज़ करते हैं, आपने कोई YouTube पर वीडियो डाली और गूगल एड्स की सहायता से आपने उस पर व्यूज़ ले लिए, मान लीजिए दस हज़ार, बीस हज़ार व्यूज़ ले लिए, उससे आपको सब्सक्राइबर भी मिलेंगे। सब्सक्राइबर तो आपके एज it is रहेंगे, वो तो count होंगे, लेकिन जो आपका उससे watchtime आया होगा वहाँ पर वो शो तो करेगा, लेकिन जब आप monetization के लिए भेजेंगे तो आपका जो वो watchtime है वो count नहीं होगा। मतलब गूगल एड्स से अगर आप किसी वीडियो पे watchtime लेते हैं तो वो monetization के लिए count नहीं होगा। अब बात करते हैं फिफ्थ तरीके के बारे में, पांचवा तरीका। अगर मान लीजिए आपने YouTube पर कोई वीडियो डाली और आपकी वीडियो चल रही है, धीरे धीरे उस पर व्यूज़ आ रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आ गए हैं, और उसके बाद अगर आप अपनी videos को अनलिस्ट कर देते हैं और फिर अपने चैनल को monetization के लिए भेजते हैं, तो अगर आपने अपनी वीडियो को अनलिस्ट कर दिया है तो आपकी वीडियो का जो watchtime है वो monetization के लिए count नहीं होगा। अब बात करते हैं छठे तरीके के बारे में। मान लीजिए आपने कोई YouTube पर वीडियो डाली, उससे आपको व्यूज़ भी मिल गए, सब्सक्राइबर्स भी मिल गए, और उसके कुछ टाइम बाद आपने जब आप वीडियो को अपने चैनल को monetization के लिए भेजते हैं, उससे पहले अगर आपने अपनी वीडियो को प्राइवेट कर दिया तो उससे जो भी watchtime आपका आया होगा वो सारा हट जाएगा, मतलब वो ख़त्म हो जाएगा, monetization के लिए count नहीं होगा। अब बात करते हैं सातवें तरीके के बारे में। मान लीजिए आपने अपनी YouTube चैनल पे कोई भी वीडियो डाली और वो वीडियो आपकी वायरल हो गई, उस पर काफ़ी अच्छे खासे व्यूज़ आ गए, सब्सक्राइबर्स आ गए, और आपकी वो वीडियो पे मान लीजिए बीस तीस हज़ार, चालीस हज़ार, एक लाख व्यूज़ भी आ गए, लेकिन आपने उस वीडियो को डिलीट कर दिया monetization में जाने से पहले। आपने अगर उसे डिलीट कर दिया अपने चैनल से तो उससे जितना भी watchtime आया होगा वो सारा डिलीट हो जाएगा, monetization में से वो कम हो जाएगा, monetization में वो count नहीं होगा। तो ये वो सात तरीके थे। अगर आप इस तरीके की videos बनाएंगे तो आपके चैनल पे मान लीजिए आपकी videos पे कितना भी watchtime आया हो, कितना भी व्यूज़ आए हों, वो सारा जो watchtime है वो आपके monetization के लिए count नहीं होगा। तो आपको इस तरीके की गलती नहीं करनी है। मैंने उम्मीद करता हूं कि मैंने आपकी सारी कन्फ्यूज़न दूर कर दी होगी। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.